खर्गौन जिले के कस्रवत तहसील के अंतरगत आने वाले स्वास्व भाग में बड़ी लापरवाही नजर आई ताजा मामला बलकवाडा का बताया जाता है कि सामुदा एक स्वास्त केंद्र का है जहां पहुंची प्रसूता को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ा जानकारी के मताबिक एक प्रसूता को डिलेवरी पीरियंग में भर्टी कराया गया लेकिन उपस्तित स्टाफ नर्स रीना चोहां ड्यूटी टाइम खत्म होने का हवाला देकर प्रसूता को तडपती हालत में छोड़ गई इस दोरान परिजन ने बताया कि घर जाकर बुलाने के बावजूत स्टाफ नर्स ने उपचार नहीं किया वहीं अस्पताल में पदस्त ग्रैसर मनुहलाल बडोले ने बताया कि मानफता के नाते स्टाफ नर्स द्वारा अपने कार के प्रती खोड़ लापरवाही बढ़ती गई है वहीं प्रसूता के परिजन को अस्पताल प्रभधनन की भूमिका अदा करते हुए डिलेवरी करना पड़ी करवाईगे कौन नर्स नहीं आई क्या नाम थामका रीरा चौवाद क्या नाम अपका दाला मरोला बडोले ड्रेसर में तुमना करके इस पर्ष्ट क्या बोले मना करके कि हम मेरी जूटी खतम हुए इसका जुमेदार को नहीं हो बच्चा को हो जाता था इसका जुमेदार को नहीं फिलाल जच्चा बच्चा दोनों स्वस्थ हैं वही मामले में अस्पताल प्रबंदन की घोर लापरवाही उजागर हुई है पता दे कि मद्रब्रदेश में कॉंग्रिस सरकार के स्वस्थ मंद्री तुलसी सिलावत मैकमे को सुधाने के लिए नितनए योचनाय चला रहे हैं और करोडों रुपे खर्च कर रहे हैं कसरवत से शेफ कुमार राठोर की रिपोर्ट